हेलो एवरीवन, आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसा इंडिकेटर बताऊंगा जो दिखता तो आरएसआई की तरह है, बट आरएसआई से बहुत ही 100% बेटर इंडिकेटर है और ये कंप्लीट बाई सेल इंडिकेटर है। इस पे आपको ईजिली बाई सेल का ट्रेड मिलेगा। जैसे आप कुछ एग्जांपल मैं आपको दिखाऊंगा, तो यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे ये इंडिकेटर सेल दिया था और वहाँ के बाद देखो वहाँ से एक अच्छा मूवमेंट बैंक निफ्टी में देखने को मिला और करीब करीब बैंक निफ्टी 300 पॉइंट 280 पॉइंट नीचे गिरा, ठीक है। फिर यहाँ पे एक बाई का ट्रेड मिला और देखो इसमें आपको कंप्लीट बाई सेल मिलेगा। और सबसे अच्छी बात क्या है ना कि ये आपका स्टॉप लॉस ट्रेल करता है, मतलब आपको ये फिक्स नहीं करना है कि आपको 100 पॉइंट 200 पॉइंट में निकलना है। कभी कभी आपको 500 पॉइंट ही मिल सकता है, कभी 400 पॉइंट, कभी 100 पॉइंट। तो सबसे अच्छी बात है कि आपका स्टॉप लॉस ट्रेल करता है और एक बड़ा बड़ा मूव देता है। जैसे यहाँ पे बाई आया था, इसके बाद यहाँ पे मिला करीब करीब 200 पॉइंट, ठीक है, इधर ही मिला देखो। और एक ट्रेड पहले मिला था यहाँ पे, आई थिंक ये ट्रेड आज ही सेल मिला था और यहाँ से एक बहुत ही अच्छा मूव मार्केट में देखने को मिला। और अभी देखो करंट यहाँ पे बाई आया है, करंट करंट कंडीशन में करंट मार्केट में इंडिकेटर बाई दिखा है और एक मार्केट में बुलिश मोमेंटम बन भी रहा है। तो ये इंडिकेटर बहुत ही अच्छा है, मतलब नॉन रिपेंट इंडिकेटर है, कंप्लीट बाई सेल है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये आपका स्टॉप लॉस ट्रेल करता है, मतलब आपको बड़े बड़े प्रॉफिट मिलेंगे। जैसे देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक सेल का सिग्नल आया ना, इधर एक सेल का सिग्नल आया और ये इंडिकेटर दिखा रहा है सेल करना है। तो यहाँ पे एक अच्छा सा स्टॉप लॉस लगा हुआ, आप वो वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा कि कैसे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, कैसे क्या करना है। और आप इसको इस ट्रेड को यहाँ तक ट्रेल कर पाओगे, यहाँ तक ट्रेल करोगे तो यहाँ पे आपको 345 पॉइंट मिला। तो इस इंडिकेटर की सबसे खास बात यह है कि और आपको सिग्नल्स भी बहुत कम मिलेगा, जब मार्केट रेंज में होगा ना तो बहुत कम सिग्नल मिलेगा पर ट्रेड। और आपका जो स्टॉप लॉस होगा ना सिर्फ 50 से 60 पॉइंट होगा और हमारा टारगेट 200 पॉइंट, 300 पॉइंट, 400 पॉइंट कितना भी हो सकता है। तो ये बहुत ही प्रॉफिटेबल इंडिकेटर की स्ट्रेटेजी है। इसको पूरा समझने के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिए। चलिए तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और अगर आपको ऑप्शन बाइंग ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना है तो आप मेरे से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं ऑप्शन बाइंग की क्लासेस भी प्रोवाइड करता हूँ, मैं जिसमें आपको कंप्लीट नॉलेज दूंगा कि कैसे आपको ऑप्शन बाइंग करना है, लाइव मार्केट में आपको क्या क्या चीज़ें देखनी होती है और बेसिकली चार्ट पे कैसे आपको ट्रेड लेना है और अपना profit target stop loss manage करना है। और मैं उस क्लास में आपके साथ अपनी पर्सनल स्ट्रेटेजी भी शेयर करूंगा जो मैं पर्सनली यूज करता हूं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरे से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो ऑप्शन बाइंग की क्लास के लिए। अभी आज की स्ट्रेटेजी पे आते हैं। तो सबसे पहले मैं ड्राइंग सारा मिटा दूँ और इंडिकेटर का नाम और सेटिंग्स आपको वीडियो के बीच में मिल जाएगा। मैं इसलिए बीच में देता हूं कि मैं मैं चाहता हूं कि आप सारा वीडियो ध्यान से देखें और समझें कि कब आपको निकलना है, कैसे आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना है। सारी चीज़ें आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ आप इंडिकेटर के नाम से पैसा नहीं बना पाओगे मार्केट में, ठीक है। और ये स्ट्रेटेजी बैंक निफ्टी के लिए सिर्फ है और जो हमारा टाइम फ्रेम होगा वो होगा फाइव मिनट, ठीक है। अभी देखो हम आज से ही शुरू करेंगे, ठीक है। तो आज मार्केट ओपन हुआ, ओपन होने के बाद एक यहाँ पे सेल का ट्रेड मिला, ठीक है ना। देखो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको ये सीखना है कि हमें स्टॉप लॉस कैसे लगाना है। तो आप जिस कैंडल पे ट्रेड लोगे ना उसका आप स्टॉप लॉस ले सकते हो। तो हम 50, 60, 70 रुपए का या 100 रुपए का मैक्सिमम मैक्सिमम स्टॉप लॉस ले सकते हैं, क्योंकि हमें 300 पॉइंट्स भी मिलता है, 400 पॉइंट्स भी मिलेगा। आपको सब मैं वीडियो में दिखाऊंगा, ठीक है। तो आप इससे ऊपर इधर लगा ले सकते हो। देखो ट्रेड लेने का क्लासिक तरीका क्या होता है, आपको इधर शॉर्ट करना है, ठीक है। तो आप ऐसे करो, शॉर्ट कर ली, आप ट्रेल कर लो इसको। और ख़ास बात यह कि आपका, अब देखो आज हमें ट्रेड, आज कितने पॉइंट का मूवमेंट मिला, कम से कम आज हमें मूवमेंट मिला ऑलमोस्ट इस वाली कैंडल पे बाई आया, ठीक है, इधर बाई आया। आज हमें मिला मूवमेंट 207 पॉइंट का, रिस्क रिवॉर्ड 1:2। तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। और स्टॉप लॉस अच्छे से लगाओ यार। देखो छोटा स्टॉप लॉस देने का कोई सेंस नहीं होता है जब आपका वो बार बार हिट हो जाए। तो एक क्लासिक और अच्छा स्टॉप लॉस दो जो डिफेंड हो। तो मैक्सिमम टाइम देखो सबसे अच्छा स्टॉप लॉस यही होता है कि आप जिस कैंडल पे ट्रेड लो ना उसका आप हाई लो मार्क कर सकते हो। अभी हमें एक इधर बाई मिला, ठीक है, इधर बाई मिला क्लासिक, आप इधर ट्रेड लोगे इस कैंडल बाई मिला, इसका नीचे स्टॉप लॉस लगा दो तो यहाँ पे आपको बस साठ पॉइंट का पॉइंट का स्टॉप लॉस लगेगा और आप ट्रेल करोगे, पूरा ट्रेल करोगे और आप निकलोगे यहाँ पे। देखो अच्छी बात यही है। और आप ट्रेड BTST के लिए भी लेके जा सकते हो और इंट्रा, इंट्रा डे के लिए भी लेके जा सकते हो, वो आपके ऊपर है टोटली। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप BTST के लिए जाओ, लेकिन तभी जाओ जब मार्केट में ओवरनाइट कोई बड़ी न्यूज ना आने वाली हो, ठीक है ना। ये आपको चेक कर लेना है। जब भी आप कोई ट्रेड या आप कोई भी सेटअप फॉलो करते हो ना, तो अगर, अगर आप जब उसको BTST के लिए फॉलो कर रहे हो, जब आप, जब आप उसको ओवरनाइट कैरी कर रहे हो, तो ये आपको पक्का चेक करना है कि ओवरनाइट कोई बड़ी न्यूज ना आने वाली हो मार्केट में, ठीक है। नहीं तो फिर आपका ट्रेड उल्टा पड़ सकता है और फायर बैक करेगा बहुत गंदा वाला, ठीक है। तो यहाँ में मिला करीब करीब एक सौ छिहत्तर, एक सौ अस्सी पॉइंट, वन एट्टी पॉइंट, ठीक है। अभी देखो इधर एक सेल का सिग्नल आया। तो देखो खास बात ये नहीं कि आपको ये टू द पॉइंट, देखो अब ये टॉप पे आपको बेचने के लिए बोल रहा है, आप यहाँ पे पुट बाई करोगे और आपको पूरा नीचे खरीदने को बोल रहा है। तो सबसे अच्छी बात यही है, मतलब पूरा आपको मोमेंट कैप्चर करने को मिल रहा है, थोड़ा भी मिस नहीं हो रहा है। अभी देखो यहाँ पे एक हमारा एक स्टॉप लॉस हिट हुआ, ठीक है ना, यहाँ पे बाई आया। तो जैसे मैं बोला था ना कि अभी इस कैंडल पे आपको बाई मिला, ठीक है, इस कैंडल पे, इस कैंडल पे मान लो, मान लेते हैं हम इस कैंडल बाई मिला, इसका आपको नीचे स्टॉप लॉस लगाना है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस हिट हो गया। जैसे ही कैंडल, देखो आप ट्रेड कैसे लोगे, ट्रेड लेने के लिए आपको 60 पॉइंट का स्टॉप लॉस आप एक लाइन लगा लो, और जैसे ही कैंडल इसको कट करके नीचे आते है, कट मतलब टच करके घूम जाएगी तो वो स्टॉप लॉस आप नहीं मान सकते, ठीक है ना। जैसे ही ये कैंडल कट करके नीचे आएगी तो ये हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा, सिंपल। अभी देखो, देखो स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी है, आरएसआई से तो लाख गुना अच्छा है। आप, आप अगर आरएसआई यूज करते हो ना, उसके जगह आरएसआई के साथ सुपर ट्रेंड मैकडी कुछ ही फॉलो करते हो ना, तो इसको उसके साथ यूज कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से काम करता है। और आपको इसमें एक बाई सेल ऑटोमेटिकली जनरेट होता है, तो बहुत आपको वरी नहीं होना है। एक ट्रेड आपको इधर मिला, और आपको देखो इसमें बहुत अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, ठीक है ना। अगर आप बी टी एस टी के लिए नहीं लेकर जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करोगे और बी टी एस टी के लिए लेकर जाओगे तो आपका प्रॉफिट 320 पॉइंट का, 320 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ, ठीक है ना। अभी देखते हैं यहाँ पे क्या हुआ। इधर ट्रेड मिला, ट्रेड मिलने के बाद आपको यहाँ पे ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स मिला, बट देखो आपको यहाँ पे कि स्टॉप लॉस बस 30-40 पॉइंट का स्टॉप लॉस। खास बात यही है कि आपको मतलब एग्जैक्ट पॉइंट पे एंट्री एग्जिट मिल जाती है, तो ना ही बड़ा स्टॉप लॉस आपका कभी नहीं उठेगा और टारगेट आपको बड़े बड़े मिलेंगे। जैसे अब देखो यहाँ पे है, अब यहाँ पे आपको पूरा ट्रेंड ही कैप्चर करने को मिल गया, पूरा ट्रेंड कैप्चर करने को मिला आपको। आप इधर सेल करोगे, हाँ इस कैंडल पे, हाँ इस कैंडल पे आपको सेल करने का आ गया। अभी देखो आपको ट्रेंड कहाँ तक मिला है, थोड़ा सा छोटा टारगेट है बट आपको 90 पॉइंट्स 3 घंटे में बहुत ईजिली मिल गए हैं, ठीक है ना। मिले तो two hundred, hundred, two hundred points तक थे बट आपको 90 पॉइंट्स यहाँ पे मिल गया, तो 200 पॉइंट बहुत ही आसानी से मिल गया आपको, सॉरी 90 पॉइंट्स। अभी इधर एक बाई आया, बाई आने के बाद वो कितना अच्छा मूवमेंट मार्केट में आया। और जो लोग बी टी एस टी के लिए नहीं लेकर जाना चाहते हैं वो यहाँ पे एग्जिट करेंगे और जो लोग लेकर जाएंगे वो इधर एग्जिट करेंगे। सिंपल सा फंडा है। अभी देखो इधर सेल आया, तो आपको मैं सारे एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ, आप स्टॉप लॉस जैसे बोल रहा हूँ ना वैसे ही फॉलो करो। स्टॉप लॉस में आपको मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि आप स्टॉप लॉस में मिस्टेक करके बच नहीं सकते। अच्छे से स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी है मार्केट में। इधर सेल का ट्रेड मिला, स्टॉप लॉस आप इसका, इसका ही लगा सकते हो, कम से कम 50-60 पॉइंट का तो आप लोगे नहीं स्टॉप लॉस। अब 30-40 पॉइंट का नहीं, कम से कम 50-60 पॉइंट का स्टॉप लॉस होते हो। ये कैंडल बहुत छोटी बनी है, सिर्फ 30 पॉइंट्स का, तो आप इसका लगा लो स्टॉप लॉस, ठीक है। तो आपका ये भी डिफेंड हो गया और आपको इधर बाय मिला, तो यहाँ पे आपको 78 पॉइंट्स मिला। अभी तक सिर्फ एक स्टॉप लॉस हिट हुआ है, नहीं एक नहीं दो हुआ है, सॉरी दो हुआ है। आपको बाई इधर मिला, मार्केट ऊपर almost cost to cost off निकल गया, almost cost to cost. But एक घंटे अगर आप ट्रेड होल्ड करोगे तो मैं मानता हूँ कि डीके होगा। डीके होने में आपका यहाँ पे अगर आप एक लॉट में ट्रेड करते हो तो करीब करीब आपका 100-200 का लॉस हो जाएगा, ठीक है ना। अगर थर्सडे नहीं है तो थर्सडे को ज़्यादा हो सकता है। आप इसको यूज करके एक लॉट में ना बहुत ही आसानी से आप पाँच हज़ार, दस, दस हज़ार, तीन हज़ार, पच्चीस सौ, चार हज़ार का प्रॉफिट निकाल, सॉरी इधर दिखाना यार, मैं सेल आया इधर और आपको इधर बाई मिला, 100 पॉइंट्स इधर ही मिल गए। देखो ये एक अच्छा ट्रेंड कैप्चर हुआ है। तो सबसे खास बात ये नहीं कि, और देखो, देखो यही सबसे अच्छी बात है ना स्ट्रेटेजी की। देखो आपको ट्रेड बाई का इधर मिला, ठीक है ना, बाई का ट्रेड इधर मिला। अब उसके बाद आपको इस रेंज में एक भी सेल या बाई नहीं मिला, रेंज फिल्टर हो गया सबसे बड़ी बात। और आपको देखो सेल कहाँ मिला, पूरा पॉइंट पे मिलता है, मतलब आपको पूरा नीचे बाई करो ऊपर बेचो, देख रहे हो मतलब कितना अच्छा ट्रेड मिला है, पूरा क्लासिक ट्रेड मिला है। और एक सबसे खास बात क्या हुई ना कि जो एक छोटा सा रेंज बनाना, इसमें आपको बहुत सारे बाई सेल नहीं मिलते हैं, कम ट्रेड मिलेंगे बट जेन्युइनली बहुत ही अच्छे और सटीक ट्रेड मिलेंगे, इसको यूज करोगे आप तो।
अभी मैं आपको इंडिकेटर का नाम ही बता दूँ साथ ही साथ। तो देखो ये तो दोनों मैंने ऑफ करके रखा है। तो इंडिकेटर में, इंडिकेटर का नाम है डबल क्यू ई। इसके लिए आपको सिंपली इंडिकेटर में जाना है और टाइप करना है क्यू यू ए एन। इसके बाद जो सबसे फर्स्ट आएगा ना, ये जिसका कोड है 8462, आपको ये लगा लेना है सिंपल। और कोई आपको मॉडिफिकेशन नहीं करना है, सेटिंग्स वही होगी, सिर्फ आप इसकी लाइन थोड़ी सी थिक कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो, ऐसा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, तो मैं थोड़ी सी थिक कर रहा हूँ, ठीक है। अब ये प्रॉपर स्ट्रेटेजी है। देखो आपको ऐसे अपनी कंप्लीट सेटिंग करनी है, ठीक है ना, सिर्फ आपको लाइन में चेंज करना है, बाकी कुछ नहीं चेंज करना है, ठीक है ना। अभी मैं आपको बताऊंगा कि जब मार्केट एक रेंज में आएगा, देखो ट्रेंडिंग मार्केट में अपन ने पैसा अच्छा बना लिया, ठीक है। अभी जब मार्केट रेंज में आएगा तो उसको कैसे टैकल करना है, तो जैसे मैं दिखा रहा हूँ, जब मार्केट किसी दिन रेंज में आ रहा है, ठीक है ना, तो यहाँ पे देखो आप, तो देखो यहाँ पे एक मार्केट रेंज में आ गया, ठीक है ना, रेंज में मार्केट आ गया, आपको बाई सेल बाई सेल बहुत सारा मिला। देखो अब यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल सा, अगर आपको इधर सेल मिला, ठीक है, इधर सेल मिला, अब फिर इधर बाई मिला, इधर सेल मिला, इधर बाई मिला, ठीक है ना, तो आप देखो ये दो तो आप लोगे, ठीक है ना, आप दो यहाँ पे सेल करोगे, ठीक है, आपका 40-50 पॉइंट का स्टॉप लॉस जाएगा, यहाँ बाई करोगे, यहाँ भी स्टॉप लॉस जाएगा। अभी आपको अगर इतना छोटा रेंज दिखे ना तो आपको जस्ट इसका हाई लो मार्क कर लेना है, ठीक है ना, ऊपर वाले रेंज का हाई और नीचे वाले का लो।
ऊपर वाला रेंज का हाई और नीचे वाले का लो।
अभी इस तरह क्या होगा कि आप ये वाला सेल अवॉइड करोगे, ये वाला बाई भी अवॉइड करोगे, करोगे और आप ट्रेड इधर लोगे और आपको यहाँ पे इजीली 100 पॉइंट 150 पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है।
अभी इस तरह क्या होगा कि आप ये वाला सेल अवॉइड ये वाला बाई भी अवॉइड करोगे और आप ट्रेड इधर और आपको यहाँ पे इजीली सौ पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट ऐसे करना है, मतलब बाई बार दो बार लो,
आपको ऐसे करना है, मतलब बाई सेल बार बार दो बार लो, उसके बाद आपको तुरंत रेंज बनाना है, जल्दी से रेंज बनाना है।
जल्दी से रेंज अगर लग रहा है कि मार्केट देखो जैसे यहाँ पे है
अगर लग रहा है कि मार्केट देखो जैसे यहाँ पे है, तो इस तरह बहुत सारे सिग्नल्स आपके फिल्टर हो जाएंगे।
बहुत सारे
जैसे देखो यहाँ पे बाई सेल बाई सेल आ गया, तो आप जस्ट इसका जल्दी से जाके इसका हाई मार्क कर लो और इसका लो मार्क कर लो, सिंपल सा बात है,
हाई मार्क सिंपल सवाल।
ठीक है। अभी देखो एक रेंज में, अब देखो रेंज में रेंज में बहुत बार बहुत बार बाई सेल है, तो आप यहाँ दो पे तो फंस जाओगे, यहाँ पे आपका छोटा छोटा ऐसा हिट होगा, बट आपका ये सब फिल्टर हो जाएगा। फिल्टर होने के बाद देखो आप ट्रेड कब लोगे, इधर सेल आया ना तो आप इधर आप, आप इस एरिया में पुट बाई करोगे। देखो ये प्रॉपर तरीके से ब्रेक कर रही है, ठीक है, तो आप इधर पुट बाई करते और ऑलमोस्ट आप आपको इधर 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 40-50 पॉइंट का नहीं अस्सी एट्टी पॉइंट्स के अप्रॉक्स प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है। तो आपको ऐसे रेंज में ऐसे ट्रेड लेना है। बाकी आप अगर ट्रेंडिंग मार्केट में तो अच्छा काम आपका हो ही जाएगा, ट्रेंडिंग मार्केट में तो आपको बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट और इवन बहुत अच्छे अच्छे प्रॉफिट मिलेंगे, मतलब 200-300 बहुत ही आसानी से निकालोगे। बट ये रेंज में आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा, रेंज में जैसे बताऊं वैसे आपको फिल्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आज की पूरी स्ट्रेटेजी ये थी, आशा करता हूँ कि आज की स्ट्रेटेजी और, और आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।